अब एरिया का बहुत गहरा रिश्ता है। Figures on the same base and between same parallel lines में एरिया का बहुत गहरा रिश्ता है। सबसे पहले तो हम लोग फॉर्मूला समझते हैं एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम। मान लीजिए एक पैरेललोग्राम दिया हुआ है पी क्यू आर एस और हमने एल्टीट्यूड ड्रॉ किया हुआ है पी एम। तो what is the formula for area of a parallelogram? Base into corresponding altitude, base into corresponding altitude. मान लीजिए हमने कॉरेस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड का मतलब क्या होता है यह पहले समझिए। ये बेस हुआ एस आर, तो इसके सामने वाले वर्टेक्स दोनों में से किसी से जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे वो कॉरेस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड हो जाए। इसको एक एग्जाम्पल से और गहरे से समझें। बहुत गहराई से इसको हम लोग समझते हैं। मान लीजिए ये लेंथ 20 मीटर है और से फॉर ये लेंथ 15 मीटर है। अब यहाँ पर हम लोग इसको ले लेते हैं 30 मीटर्स, तो आपको बीसी की लंबाई निकालनी है, ठीक है, आपको बीसी की लंबाई निकालनी है। तो हम लोग लिखेंगे area of parallelogram ABCD is equal to base into, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख देता हूँ, कॉरेस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड, कॉरेस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड। तो अगर हम लोग बेस 20 लेते हैं तो एल्टीट्यूड 15 मीटर स्क्वायर, ये एरिया आ गया। लेकिन अगर हम लोग बीसी को बेस लेते हैं तो मैंने कॉरेस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड का मतलब क्या समझा है आप लोगों को? मैंने कॉरेस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड का मतलब समझा है जो बेस लेंगे उसके सामने वाले वर्टेक्स से परपेंडिकुलर, दैट मीन्स एक तरह और से इसका एरिया निकल सकता है।
thirty into the side B C, this many metre square. But अगर आप एक ही चीज़ के, मान लीजिए हम आपकी लंबाई नाप रहे हैं, या तो पैर से शुरू करें और सिर तक टेप ले जाएं, या टेप को सिर से शुरू करें और पैर तक ले जाएं, सेम व्यक्ति का हाइट तो सेम रहेगा। इसलिए अब हम एरिया किसी तरह से नापें, आप या रोल करके नापें या आप टेप यूज़ करके नापें, एरिया तो चेंज नहीं होगा सेम ही रूम का। तो यानी ये दोनों एरिया सेम ही रूम का है, यानी we can say thirty into B C is equal to twenty into fifteen. तो B C will be equal to twenty into fifteen by thirty, यानी B C will be equal to ten metre. So ये पहला कॉन्सेप्ट है कि फार्मूला का प्रॉपर उपयोग करें, फार्मूला का प्रॉपर उपयोग करें। हम्म, अगर आपको बेस इनटू कॉरस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड कहा गया है तो जो बेस ले रहे हैं उसके सामने वाला पर से एल्टीट्यूड डालेंगे। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब इसी जानकारी को लेकर हम लोग अभी Parallelograms जो सेम एरिया सेम बेस में हो और बिटवीन सेम पैरेलल लाइन में हो, तो उनके एरियाज में क्या संबंध हो सकता है। मान लीजिए ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है और at the same time X Y C D भी से पैरेललोग्राम है। आपको दो पैरेललोग्राम छिपा हुआ दिख रहा है। अब इन दोनों के एरिया में क्या रिलेशन है, ये एक थ्योरम है। What does the theorem say? Areas of parallelograms lying on the same base and between same parallel lines are equal. Areas of parallelogram lying on the same base and between same parallel lines are equal. तो इसको प्रूफ करने के लिए दो तरीका है। एक तो इस पैरेललोग्राम का हम लोग देखेंगे, area X Y C D is equal to area A Y C D plus area X A D.
और उधर से देखेंगे area A B C D is also the same, area A Y C D plus area Y B C. अब ऑब्वियस है ये Parallelograms में ये दोनों का सम मिलाएंगे तो ये Parallelograms बनेगा, ये दोनों में इस Parallelograms में ये डालेंगे तो ए बी सी डी, इस Parallelograms में एक्स वाई सी डी में अगर हम लोग एक्स ए डी जोड़ेंगे तो एक्स वाई सी डी आ जाएगा। यानी कहने का मतलब है A Y C D and A Y C D are common, तो अगर हम इन दोनों को बराबर प्रूफ कर देंगे तो इसका मतलब एक्स वाई सी डी का एरिया ए बी सी डी के बराबर होगा। तो यहाँ ध्यान से देखेंगे ये लाइन और ये लाइन आपस में parallel है, चूंकि X Y C D is a parallelogram. तो यहाँ लिखेंगे since X D is parallel to Y C and X Y is a transversal, therefore angle DXA is equal to angle CYB, corresponding angles, corresponding angles. Again अगर हम देखें फिर से, since AD is parallel to BC and AB is a transversal, therefore angle DAY is equal to, देखिए इसको मैं डबल कर दे रहा हूँ, is equal to angle, angle DAY, या ऐसे चल रहा हूँ, angle DAX is equal to angle CBY, angle DAX is equal to angle CBY, corresponding angles. ठीक है, अब इन दोनों Triangles में दो दो एंगल्स तो बराबर हो गए, साथ साथ आप देखिए opposite sides of a parallelogram are equal. Also XD is equal to YC, चूंकि X, XYCD is a parallelogram, तो by angle angle side, by angle angle side both the triangles are congruent. This implies that from these facts what happens? Triangle XAD is congruent to triangle YBC by AAS congruence.
बट ये चीज़ जानते हैं कि कॉन्ग्रुएंट फिगर्स आपस में क्या होते हैं। कॉन्ग्रुएंट फिगर का एरिया आपस में इक्वल होता है। Then what will happen, area X A D is equal to area Y B C. इन दोनों में हम लोग फिर से इक्वल चीज़ डाल देते हैं, area X A D plus area A Y C D is equal to area Y B C plus area X A Y C D. क्योंकि दोनों इक्वल है तो इक्वल में दोनों तरफ सेम चीज़ तराजू पर चढ़ा दिए। इक्वलिटी साइन का मतलब क्या होता है, आप तराजू देखते हैं दुकान पर, अब दोनों तरफ बराबर है, पर, पर आप सेम चीज़ दोनों तरफ डालेंगे तो फिर से बैलेंस रहेगा। तो दैट मीन्स इक्वलिटी का साइन रिमेन करेगा। तो इन दोनों को जोड़ने से एक्स ए डी में ए वाई सी डी जोड़ते हैं तो क्या आ जाता है, area X Y C D. और वाई बी सी में ए वाई सी डी जोड़ते तो क्या आ जाता है, area A B C D. So this means that parallelograms on the same base and between same parallel lines are equal. Did you understand? चलें, तो यानी कि ज-, जब भी देखिए, जब आपको पहचानना हो तो बड़ा सुंदर से जब आप नाम पढ़िएगा तभी मधुर सा आवाज आएगा। Area X Y C D, area A B C D, दोनों में ए बी सी डी और यहाँ पर एक्स वाई सी डी, दोनों में आ, आपको बेस सी डी का मधुर सा आवाज आता है। दैट मीन्स हम लोगों ने ये पार्ट किया, parallelogram on the same base and between same parallels. यहाँ पर सिर्फ आगे क्या हम लोग को लिखना, आर इक्वल, ओके।